Friends, welcome back to my channel art factory PD. Friends, आज मैं जो आर्टिकल आपके लिए लेकर आई हूँ वो आर्टिकल बहुत खूबसूरत है और आपकी सभी क्वेरीज को ये दूर करने वाला है। बहुत ब्यूटीफुल से रोजेज़ हैं और एक पूरा पैटर्न है, बट है ये फ्री हैंड। तो फ्री हैंड के लिए जो आज क्लास है ये मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ। पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा क्योंकि लास्ट तक इसमें सरप्राइजेस ही हैं आप सभी के लिए। तो मैं आपको एक के साथ एक करके वन बाय वन सभी के सभी आपको जो डिटेल्स है वो आज देने वाली हूँ। सो वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, साथ ही साथ वीडियो को बहुत सारा शेयर कीजिए। तो चलते हैं, देखते हैं आज की वीडियो में क्या है खास।
सो फ्रेंड्स देखिए, बैकग्राउंड करने के बाद जो है हमें क्या करना है, मैंने लिया है बिल्कुल जो हमारा लाइट शेड है पिंक कलर का वो लिया है, और ये भी किट आती है पेस्टल शेड की फैब्रिक्रिल की ही। और इस तरह से देखिए एक हमने फ्री हैंड शेप बनाई है, यहाँ कोई पेंसिल ड्राइंग नहीं है। बैकग्राउंड शेडिंग मैं आपको ऑलरेडी सिखा चुकी हूँ। तो हल्का सा वाइटनेस के साथ हम इस जो पेटल्स हैं इनको फिल करेंगे और अभी आपको शायद इसमें कुछ भी नहीं समझ में आ रहा होगा। और ये जो शेप्स हैं ये करने के बाद, ये फिल करने के बाद हमें क्या करना है नेक्स्ट, अब आप वो चीज़ देखिएगा। ये प्रॉपरली जो है हमें जहाँ से जिस पेटल को ओवरलैप करना है, जिसको ऊपर रखना है, वो चीज़ें हमने यहाँ पर डिसाइड कर ली हैं। एंड then हम लेंगे neon pink colour. Neon pink colour को इस तरह से सेंटर से लेकर उसको अच्छे से ऊपर की तरफ मर्ज करेंगे और ये एक नीचे की तरफ मर्ज करेंगे इस वाले सेक्शन को, क्योंकि यहाँ से हमें जो है डेप्थ दिखानी है। और अच्छे से इसको नीचे की तरफ जो नीचे पेटल्स हमने बनाई है उस तरफ में हम इसको मर्ज करेंगे, जिससे आपकी जो शेप है वो अच्छे से डिफाइन हो जाएगी। और फिर जो हमने पेटल्स ओवरलैप हैं और जहां हमें डार्कनेस देनी है वो चीज़ें हम डिसाइड करेंगे एंड then हम उसको नियॉन कलर से नियॉन पिंक कलर के साथ उसको हाईलाइट करेंगे। ये इस तरह से करने के बाद जो है आपको एक प्रॉपर शेप जो है वो दिखाई दे रही है। एंड then हमें ये जो दो मेन पेटल्स हैं हमारे रोज़ फ्लावर की बॉडी का, तो वो जो पेटल्स हैं हम उनको शेप देंगे। और इसके बाद जो है ऊपर की जो पेटल्स हैं, ऊपर जितनी भी ओवरलैपिंग है वो चीज़ें हम लेंगे और यहाँ से भी हमें कुछ पेटल्स इसी तरह से बनानी है। आई होप आप सबको समझ में आ रहा होगा किस तरह से हमें पेटल्स को बनाना है। हमने यहाँ कोई ज़्यादा मेहनत नहीं की है, कोई ज़्यादा हमने यहाँ ड्राइंग नहीं की है, जस्ट हमने हमारी इमेजिनेशन के साथ ही इन चीज़ों को क्रिएट किया है। और फिर हमने किया है थोड़ा थोड़ा सा फोल्डिंग इफ़ेक्ट को जो है इमेजिन करके यहाँ पर ड्रॉ किया है। तो जहाँ हमने वाइटनेस दी है उसके नीचे डार्कनेस भी देना ज़रूरी है, तभी वो पैटल है वो अच्छे से शो होगी।
और उसको हमने उसी तरह से आइडेंटिफाई करना है। और हाँ, आप जो पेटल्स हैं उनको जस्ट ऐसे ही नहीं छोड़ेंगे, उनकी शार्पनेस का भी आपको ध्यान रखना है, यानी कि उनके जहाँ एजेस आ रहे हैं, जहाँ पर उनके कॉर्नर्स हैं, उन चीज़ों को आपको जो है अच्छे से जो है ना शार्पनेस देनी होगी, जिसकी वजह से ही आपका जो रोज़ है वो थ्री डी में लगेगा और उसका जो इफ़ेक्ट है वो आप सब आपके सामने वो बहुत खिला हुआ सा आएगा। इसी तरह से देखिए अब सेकंड फ्लावर है वो बना रही हैं, लेकिन इसमें डिफरेंस ये है कि जब वो फ्लावर हमने बनाया था तो हमारा Fabric गीला था और गीले फ्लावर में हमने उसको क्रिएट किया था, और अब यहाँ आप देख रहे हैं कि ये हमारा जो है वो ड्राई हो चुका है। तो हमें यहाँ किस तरह से बनाना है, यहाँ पर जो हमारा लाइट पिंक कलर है हमारी पेस्टल शेड्स की किट का, उसको हमने यहाँ पर अप्लाई किया है, यानी कि यहाँ हमने आउटलाइन नहीं ली है, हमने ना ही वाइट कलर के साथ किया है, उसको अप्लाई किया है। जो हमने लाइट पिंक कलर लिया है उसको अच्छे से अप्लाई करने के बाद हम इसकी जो शेप्स हैं उनको क्रिएट करेंगे और इसको थोड़ा सा अलग तरीके से करेंगे। अब देखिए यहाँ जो है वाइट कलर के साथ जो हमारी ओवरलैपिंग है उस चीज़ को हाईलाइट करेंगे और उसके बाद जो है पेटल्स को हमें हाईलाइट करना है। तो आप देख रहे हैं ना लाइट पिंक के साथ जो है हमारी शेड्स वो बहुत अच्छे से निकल कर आ गई हैं और इसी तरह से जो है हमें हमारी जो जितनी भी प्रॉपर शेप्स हैं उन चीज़ों को लेकर और फिर हम डार्क कलर से देखिए नियॉन पिंक कलर के साथ जो है हम उसको शेप दे रहे हैं, यानी कि उसका जो डेप्थ है वो चीज़ नि, निकाल रहे हैं, यानी कि उसको हाईलाइट कर रहे हैं। फिर सेम ही प्रोसेस के साथ हमें वही डार्क कलर को लेना है और उसको बाहर की तरफ यानी कि नीचे की तरफ हमें उसको मर्ज करना है। एक बार हम ऊपर की तरफ मर्ज करेंगे और जो सेकंड सी शेप बनाएंगे उसमें हम नीचे की तरफ मर्ज करेंगे, जिससे आपकी जो पेटल्स हैं वो जुड़ी हुई फील होती हैं और आपका रोज़ है वो थ्री डी लुक में फील होता है। और इस तरह से करने के बाद जो है आपको यहाँ की जो पेटल्स हैं वो देनी है, यानी कि यहाँ की जो शेप्स हैं वो चीज़ें यहाँ इस तरह से हमें निकालनी है कि वो चीज़ क्लियर दिखाई दे, आपका जो शेप है वो बिल्कुल भी ना बिगड़े, आपके जो रोज़ की शेप है वो क्लियर आपको विजिबल हो। तो उसी तरीके से हमें यहाँ पर वन बाय वन वर्क करते चलना है और जो पेटल्स हैं उनमें भी इसी तरह से हमें वेव्स और कर्व्स देने हैं। देखिए कोई अलग से हमने यहाँ ड्राइंग नहीं की थी, लेकिन जो हम यहाँ पर दे रहे हैं ना हमारे फोल्डिंग इफ़ेक्ट्स और हमारी एक्स्ट्रा पेटल्स, वो चीज़ें इजीली शो हो रही हैं। तो ये जो चीज़ है ये प्रोफेशनल लेवल पर जाकर आप जो है कर पाएंगे। जो बेसिक है वो बेसिक जो क्लासेस थी उसमें मैं आपको बताती जा रही थी साथ साथ, अभी है तो ये बेसिक ही, लेकिन फिर भी आपको ये थोड़ा सा एडवांस लेवल पर जाकर सोचने के लिए जो है आपको सिखाता है। एडवांस लेवल पर जितना जो है वो चीज़ें यहाँ पर आपकी क्लियर हो रही हैं। तो इस तरह से देखिए, अब डार्क पिंक कलर के साथ आपको खुद ही ये चीज़ें हाईलाइट हो गई कि कहाँ पर हमारा वाइट कलर था और कहाँ से हमने जो है शेड्स ली हैं। तो हल्का सा जो पेटल्स हैं उनमें वाइटनेस है, पिंकिश है और भी कलर्स हम इसमें ऐड करेंगे, जस्ट ऐसे ही नहीं छोड़ेंगे। तो देखिए जैसे ही हम फोल्डिंग इफ़ेक्ट के नीचे डार्क शेड देते हैं ना, तो वो अपने आप ही उभर कर हमारे सामने आ जाता है। ये चीज़ें जो हैं आपको ध्यान रखनी होगी और जैसे जैसे आप काम करेंगे, जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे ना, तो अपने आप ही ये चीज़ें आप सभी के सामने हाईलाइट हो जाएंगी। तो ये है हमारा गोल्डन येलो कलर, तो उसको बहुत कम क्वांटिटी में हमें लेंगे और उसको इस तरह से जो येलोइश है हमारी पेटल्स उसमें हमें ये देना है। तो ये जो वाइट कलर यहाँ मैंने लगाया था ना, उसका यही मकसद था कि जो हमें यहाँ शेड देनी है वो पिंकिश येलोइश शेड होगी। और इसी तरह से जो है हमें सारी पेटल्स को हाईलाइट करना है और जो इनर पार्ट है ना उसको डार्क करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि उसी से जो आपकी ड्राइंग है, आपका फ्लावर है, वो थ्री डी लुक में लगेगा। और इस तरह से जो रोज़ेस जो बनते हैं वो बहुत खूबसूरत लगते हैं और बहुत नेचुरल इफ़ेक्ट देते हैं और बहुत ही जो है ना फ़ाइन इनका रिज़ल्ट होता है, क्योंकि ज़्यादा कुछ आपको इसमें करना नहीं है, ना ही कहीं से आपको ट्रेस करना है, जस्ट आपको इमेजिनेशंस के साथ खेलना है और कलर्स को अप्लाई करना है। लेकिन ये चीज़ें भी एकदम से नहीं होती फ्रेंड्स, क्योंकि ये चीज़ें करने के लिए भी आपको ना थोड़ा सा प्रैक्टिस तो करनी ही पड़ेगी, क्योंकि अब अगर प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो जो ब्रश की मूवमेंट है उसमें आपका निखार नहीं आएगा और ना ही आप उससे जो है डिटेल्ड जो वर्क है वो कर पाएंगे। तो देखिए अब ये जो ब्लू कलर है ये मैं कहाँ कहाँ ले रही हूँ, जहाँ हमारा बिल्कुल डार्क पोर्शन है, यानी कि जहाँ पेटल्स ओवरलैप कर रही हैं और जहाँ फोल्डिंग आ रहा है इफ़ेक्ट वहाँ पर, तो कहीं पर लाइट कहीं पर ज़्यादा, इस तरह से हमें करेंगे। लेकिन हाँ, ब्रश के बिल्कुल आओ, जो आउटर कॉर्नर है ना, बिल्कुल बाहर का हिस्सा, वहाँ पर आपको ये लेना है। आपको ज़्यादा ब्लू कलर नहीं लेना है क्योंकि हमें ब्लू रोज़ नहीं बनाना है, सिर्फ पिंक में ब्लू की टोन है और उसी को हमने यहाँ पर हाईलाइट करना है। तो अब येलो के साथ मैं इसको यहाँ मर्ज कर रही हूँ, जिससे कि ये जो शेड है वो अपने आप ही जो है ब्लू की कम हो जाएगी और जो ब्राइटनेस है हमारे पिंक की, येलो की, वो हमारे सामने उभर कर आएगी। ये चीज़ें आपको जो यूट्यूब पर कोई भी नहीं बताएगा और आपको ये चीज़ें करने से ही आएंगी समझ में कि कहीं आपका आपका स्टार्टिंग में कहीं ज़्यादा लगेगा कलर, कहीं कम लगेगा, तो उसी के अकॉर्डिंगली आप ये चीज़ डिसाइड कर पाएंगे। तो अब ये फोल्डिंग इफ़ेक्ट्स जहाँ थे ना वहाँ पर हल्का हल्का सा हमने दिया ब्लू कलर एंड then उसको कर दिया मर्ज। तो आप खुद देख रहे हैं कि हमारी जो पेटल है वो हाईलाइट हो गई है और उससे जो इफ़ेक्ट है वो हमारा अपने आप ही निकल कर आ गया है। तो जो भी काम करें आप पेंटिंग में तो वो चीज़ आपको ये सोचकर करना होगा कि कैसे कहाँ पर आपको क्या इफ़ेक्ट देना है। तो सेंटर को भी हल्का सा ब्लूइश इफ़ेक्ट दिया है मैंने, क्योंकि यहाँ पर जो है हमारा फ्लावर थोड़ा सा गहरा होता है और बारीक डिटेल डिटेलिंग का काम तो हम खैर लास्ट में करेंगे जब हमारा पूरा काम हो जाएगा तो। और इस तरह से जैसे जैसे हम अपने पेंटिंग को एक रूप देंगे हमारे सामने जो है वो शेप्स अपने आप ही आ जाएंगी। तो जो ब्लू कलर आप लगाएंगे ना उसको एज it is नहीं छोड़ेंगे, उसको मर्ज ज़रूर करेंगे, क्योंकि हमें यहाँ कलर नहीं करना है, सिर्फ इफ़ेक्ट देना है ब्लूइश। और जहाँ आपका लगे कि थोड़ा ज़्यादा हो गया है तो वहाँ आप हल्का सा वाइट टच दे सकते हैं, जिससे वो पेटल अपने आप ही उभर जाएगी और उभार वो सामने आपके आ जाएगा, मतलब कि वो विजिबल एरिया आपका वो बन जाएगा। तो आप देख रहे हैं दोनों रोज़ कितने आसानी से बन गए। तो आप देखिए मैंने थर्ड रोज़ भी बना लिया है, ये थोड़ा सा येलो स्टोन इसमें ज़्यादा की है। अब जो है वो ब्लैक कलर का काम है, ये बारीक डिटेलिंग वाला काम है, लेकिन यहाँ भी देखिए सिंपली आउटलाइन नहीं है, यहाँ पर हमें थोड़ा सा ये जो है अलग चीज़ों को लेकर चलना है। अब देखिए हल्का सा मैंने थोड़ा थोड़ा सा ब्लैक कलर सेंटर में लगाया एंड then उसको हम अब क्या करेंगे, हमारी दूसरी ब्रश के साथ मर्ज करेंगे। ये वाला है यहाँ पर डेप्थ को क्रिएट करने के लिए मैंने इसको भी मर्ज कर दिया और जो सेंटर है उसको भी हमें मर्ज करना है। लेकिन ये काम आप कब करेंगे, जब आपके फ्लावर्स बिल्कुल ड्राई हो जाएंगे तब। और फिर जो हमारा जितना भी हमारा बारीक काम होगा उसको हम इसी तरह से करते चलेंगे। और सेंटर का जितना भी काम है, देखिए अब यहाँ कलर लगाया हमने हल्का हल्का और उसको हमें ड्राई ब्रश यानी कि जो हमारी ब्रश है पानी में रखी है और उसको बिल्कुल अच्छे से पोंछ कर, यानी कि गीली तो होनी चाहिए ब्रश, लेकिन उसको अच्छे से पोंछ कर, ज़्यादा पानी नहीं होना चाहिए। और फिर आप उसको मर्ज करेंगे तो वो बहुत अच्छे से मर्ज होगा और ज़्यादा आपका कलर जो है वो फैलेगा भी नहीं और मर्जिंग का इफ़ेक्ट वो बिल्कुल क्लाउडी आएगा। इस तरह से आपको सारी पेटल्स को बिल्कुल रफली आउटलाइन देनी है, हमें प्रॉपर आउटलाइन यहाँ नहीं देनी है। और जो डिज़ाइन है हमारा वो इसी पर इसकी ब्यूटी जो है वो निर्भर करती है कि आपने उसको जो आउटलाइन है वो किस तरह से दी, क्योंकि आजकल का जो ट्रेंड है ना वो इस तरह की आउटलाइन का है। अब देखिए ये जो कॉर्नर है यहाँ दो फ्लावर्स मिले हुए हैं, तो मैं यहाँ 3D effect देने की कोशिश कर रही हूँ। हल्का हल्का सा जो है हमने ब्लैक कलर को मर्ज कर दिया है एंड then हम उसको अच्छे से इस एरिया में मर्ज कर देंगे जिससे वो अलग से नहीं दिखेगा और जो क्रीज आएंगी, जो लाइंस आएंगी उसको हम पानी के साथ मिक्स कर देंगे। और अभी तो इसमें बैकग्राउंड जो है इसको हमें रिक्रिएट भी करना है, तो आप बने रहिए वीडियो के साथ। जस्ट सिंपली ये आउटलाइन करने के बाद हमें जो है हमारा अगला स्टेप क्या होगा अब वो देखिएगा। तो ये जब आउटलाइन आप करेंगे ना तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आउटलाइन फ़ाइन होनी चाहिए और थोड़ी बारीक ही आउटलाइन आप यहाँ पर रखें, यानी कि ज़्यादा मोटी आउटलाइन यहाँ अच्छी नहीं लगेगी। और ये जो इफ़ेक्ट्स हैं, फोल्डिंग इफ़ेक्ट्स हैं, इनको भी आउटलाइन से हाईलाइट कीजिएगा। और इस तरह से हर चीज़ का शेप देने के बाद खुद ही आपकी पेंटिंग कहेगी कि हाँ मैं ब्यूटीफुल हूँ। तो इस तरह से करने के बाद देखिए आपको दिख रही हैं प्रॉपर सारी शेप्स दिख रही होंगी और बहुत अच्छे से जो है हमारा ये डिज़ाइन भी आपको दिख रहा है। अब देखिए इसको भी हमें मर्ज कर देना है इस तरह से। तो ये जो डेप्थ का तरीका है ये मुझे सबसे इजी लगता है कि आउटलाइन करते समय हमें थोड़ा सा यहाँ पर कलर लेकर मर्ज करना है। तो अब देखिए मैंने ब्लैक और हमारे वाइट कलर को लेकर थोड़ा सा डार्क शेड लिया है, यानी कि ग्रेइश शेड, शेड लिया है। बट जो ब्लैक कलर है वो इनर कॉर्नर्स पर लगाने के बाद हमें उसको मर्ज करना है। तो ये एरिया वो है जहाँ हमारे फ्लावर्स का बिल्कुल झुंड है और वाइट के साथ उसको मर्ज करेंगे और एंड then जितने भी इनर कॉर्नर है वहाँ पर ये ग्रे स्टोन लगाकर हमें शेडो क्रिएट करनी है इसकी। तो और भी तरीके से मैं आपको ये चीज़ें सिखाऊंगी आने वाली वीडियोस में, आपको मेरे साथ बने रहना पड़ेगा आप सभी के अपने YouTube channel art factory PD पर। तो ये जो क्लाउडी इफ़ेक्ट है ना, ये इफ़ेक्ट देने का मेरा मतलब ये है कि हमें जो फ्लावर्स का उभार है वो थोड़ा सा ज़्यादा करना है। यानी कि अगर ग्रे कलर में हम कलरफुल चीज़ों को ऐड करते हैं ना तो वो अपने आप ही उभरती है। जिस तरह से वाइट कलर पर हम अलग-अलग कलर्स करते हैं तो वो चीज़ हमारे सामने अच्छे से विजिबल होती है, हमें क्लियरली दिखती है, शो होती है। बस वही चीज़ें हैं कि ग्रे कलर पर भी बिल्कुल उसी तरह से जो है वो मर्ज होती है। तो कलर को पतला ही रखिएगा। यहाँ पर जो हमें बैकग्राउंड ये जो शेडिंग दे रही हूँ मैं ग्रे वाली, इसको थोड़ा पतला ही रखिएगा, गाढ़ा कलर यहाँ पर नहीं चलेगा। और उसके बाद जो है हमें जिस साइड पर ज़्यादा शेड रखनी है उस साइड पर हमें थोड़ा सा ब्लैकनेस ज़्यादा रखनी है।
तो आप देख रहे हैं ये एरिया है, यहाँ से हमारी जो शेड है वो स्टार्ट हो रही है, यानी कि इस एरिया में हमारी शेड थोड़ी सी ज़्यादा है। तो इसको जो है हमें उसी तरह से जो हाईलाइट करना है, जो मैंने आपको तरीका बताया है। तो जस्ट कलर लगाने के बाद हमें क्या करना है, ऐसे ही नहीं छोड़ना है इसको। इसको अब हल्का सा ब्रश में पानी लेंगे और इसको हमें मर्ज भी करना है। तो वाइट कलर के साथ जो है अपर पार्ट है उसका जो वो करेंगे और जो हमने ब्लैक लगाया है वो तो है ही। तो इस तरह से ग्रेइश टोन के साथ हमें इसको 3D effect देना है। और ये करने के बाद मैं अभी क्या करूँगी, अब वो भी देखिएगा अच्छे से, क्योंकि वो दूसरी ब्रश के साथ अलग से मैं करने वाली हूँ। तो बने रहिए मेरे साथ। और ये चीज़ें जो है ये आपकी पेंटिंग की डिटेलिंग है, बारीकियाँ हैं और इस तरह से क्लाउडी इफ़ेक्ट ना बहुत खूबसूरत लगता है। कहीं का भी आप बैकग्राउंड देंगे ना तो बहुत प्यारा लगता है। अब देखिए इस साइड तो मैंने वाइट शेड भी ज़्यादा लिया है, यानी कि ये जो दूसरा साइड वो अपोजिट साइड साइड हो गया ना हमारा, तो यहाँ पर हमें थोड़ा सा वाइटनेस ज़्यादा लेनी है, ग्रेइश जो है वो कम लेनी है। तो नीचे जो बैकग्राउंड दिया था ना ग्रीन पिंक येलो कलर से, तो वो चीज़ भी यहाँ पर शो होगी, वो छुपेगी नहीं फ्रेंड्स। तो वो शो करने का भी मेरा यही मकसद है कि जो शेड है वो लाइट लाइट शो हो, लेकिन जो हमारा ग्रेइश जो मैच है वो हमारा थोड़ा सा डार्क शो हो। तो बड़ी ब्रश के साथ हमें पानी के साथ साथ ये कलर्स को मर्ज करना है। मैं कलर भी इसी ब्रश से ले रही हूँ, उससे से उससे जो है आपका इफ़ेक्ट है वो बहुत नेचुरल हो जाता है, क्योंकि वो बड़े एरिया को एक साथ कवर करती है, छोटी ब्रश से हम करते रहते हैं तो वो एक बार ड्राई हो जाता है और एक बार फिर से वो चीज़ जो है आप फिर कलर लेते हैं तो वो फिर अलग से पैची लुक जो है वो देता है। तो वो चीज़ ना आए इसलिए आप पानी लीजिए ब्रश में और हल्का कलर भी लीजिए और फिर आप इसको बैकग्राउंड को बनाइए। तो आपको भी दिख रहा होगा ये कि बहुत अच्छे से जो है हमारे फ्लावर विजिबल हो रहे हैं और बहुत अच्छे से जो है हमारे सामने शो कर रहे हैं। अब ये है पहले सैप ग्रीन कलर लिया है, लेकिन बहुत कम क्वांटिटी में वो यहाँ दिखाई देगा। दिखाई देने से मतलब ये है कि जो हमें यहाँ लीफ की शेड देनी है वो थोड़ा सा अलग तरीके से मैंने ये किया है। लीफ बनाने इजी हैं, ये वाले बहुत इजी हैं, लेकिन जो मैं यहाँ क्रिएट करूँगी अभी वो थोड़ा सा अलग है अभी तक की वीडियोस में। तो ये इस तरह से हमने जो है लीफ क्रिएट किए हैं कि हाँ यहाँ पर लीफ हैं। आप चाहे तो ऐसे भी रख सकते हैं, लेकिन जो मैं आगे आपको दिखाने वाली हूँ वो थोड़ा सा डिफरेंट है।
और थोड़ा सा आपको भी वो अच्छा लगेगा क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगा था जब इस तरह से लाइट डार्क की शेडिंग आई थी। तो अब ये है ग्रीनरी ग्रीन कलर, तो उन्हीं कलर्स के ऊपर से मैं जो अभी सैप ग्रीन कलर लगाया ना, उसी के ऊपर से मैं जो थोड़ा थोड़ा सा ग्रीनरी ग्रीन कलर के साथ बना रही हूँ और कुछ लीफ अलग से भी सिर्फ ग्रीनरी ग्रीन कलर के बना रही हूँ। तो जो हमने सैप ग्रीन लगाया था उसको हमें छुपाना भी नहीं है और वो जो है उसको हाईलाइट करना जो है वो ज़रूरी है। इस तरह से इसको हमें एक प्रॉपर वे में कवर करना है और प्रॉपर वे में ही इसको जो है दिखाना है। अब ये वाइट कलर है और एक एक साइड लीफ पर या फिर आप सेंटर से जैसे आपको अच्छा लगे उसको आप इस तरह से बना दीजिए। ये देखिए हमारा जो डिज़ाइन है वो बहुत खूबसूरती के साथ हमारे सामने आता जा रहा है, आता जा रहा है। आप लोग बताइएगा ज़रूर कि आपको कैसा लगा और कितना समझ में आया, क्या आपको समझ में आया और क्या नहीं आया। इस तरह से जब हम काम करते हैं, बनाते हैं तो चीज़ें इजी हो जाती हैं और जो कन्वीनियंट है हमारे लिए वही काम हमें करना चाहिए। तो अब ये है डीप ग्रीन कलर। यहाँ थोड़ा सा सोचकर आप चीज़ों को चलिएगा, सोचकर आप ये लगाइएगा, क्योंकि यहाँ मैं कोई लीफ के ऊपर नहीं कर रही हूँ, अलग लीफ बना रही हूँ, लेकिन इन लीफ को हाइड करते हुए, यानी कि इन लीव्स के को थोड़ा सा दबाते हुए अलग से जो है लीव्स वो क्रिएट कर रही हूँ, ताकि ये जो चीज़ें हैं, ये लीफ हैं, ये थोड़ा सा बैकग्राउंड में शो करें और जो हमारे डीप ग्रीन कलर के लीफ हैं वो थोड़ा सा फ्रंट में शो करें। और ये तो फ्रंट में खैर अपने आप ही हो जाएंगे क्योंकि डार्क कलर के हैं, और जो लाइट कलर के लाइट शेड्स के लीफ हैं वो थोड़ा सा दब के यानी कि बैकग्राउंड में शो करेंगे। तो इस तरह से भी बनाकर देखिएगा, पेंटिंग बहुत खूबसूरत लगती है। एक ही बंच बहुत है आपके सूट्स पर, दुपट्टा पर अलग-अलग बंच बनाइए, बहुत खूबसूरत लगेंगे। और इस तरह से जो है इसको हम एक प्रॉपर शेप दे देंगे। एंड then हमें क्या करना है, हल्का हल्का सा वाइटनेस देनी है। डीप ग्रीन कलर में वाइट बहुत खूबसूरत लगता है। और इसको हमें करने के बाद छोटे-छोटे से वाइट कलर के भी लीफ यहाँ क्रिएट कर देने हैं इस तरह से अलग से, यानी कि बैकग्राउंड हमारा जो थोड़ा सा लाइट शो कर रहा है, लेकिन जो हमारा आर्टिकल है, हमारे फ्लावर्स हैं, लीफ हैं, वो थोड़ा सा बोल्ड शो कर रहे हैं। बस ये चीज़ यहाँ मैंने दिखाने की, समझाने की आपको कोशिश की है और इसको ऐसे ही कंप्लीट किया है। और फिर उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद हमें करनी है थोड़ी सी आउटलाइनिंग। आउटलाइनिंग भी हमें प्रॉपर नहीं करनी है, हमें अलग सी करनी है, थोड़ी सी टूटी हुई सी, थोड़ी सी बिखरी हुई सी और कहीं ग्रे कलर से तो कहीं ब्लैक कलर से, कहीं वाइट कलर से, इस तरह से आउटलाइन करनी है, प्रॉपर नहीं करनी है। यानी कि जो डिजिटल प्रिंटिंग है ये उस तरह से कुछ बनाया है और डिजिटल प्रिंटिंग का ही ये जो है इफ़ेक्ट देगा जब कंप्लीट हो जाएगा आप सभी के सामने ये कंप्लीशन के बाद जब आएगा। तो ये ग्रे कलर की आउटलाइन है, कुछ हमने ब्लैक लिया है, कुछ डार्क ब्लैक लिया है बिल्कुल, और कुछ हम इसमें फिर वाइट भी लेंगे। वाइट का डिटेलिंग का काम अभी Flowers में भी बाकी है, अभी ख़त्म नहीं हुआ है। और ये देखिए हमारे जो लीफ हैं वो बहुत खूबसूरती के साथ हमारे सामने पॉपअप हो रहे हैं। और मुझे पता है कि आप लोगों को भी आज ये भी पेंटिंग ना बहुत पसंद आ रही है। अपनी जैसे हर पेंटिंग हर वीडियो आपको अच्छी लगती है बिल्कुल वैसे ही। तो अब ये चीज़ें जो है हमें बस ध्यान रखनी होंगी कि थोड़ा थोड़ा सा हमें उसी अकॉर्डिंगली, कपड़े के अकॉर्डिंगली काम करना पड़ता है कि हमारा जो Fabric है उसके अकॉर्डिंगली हमें कितना पानी लेना है, कितना नहीं लेना है, ड्राई कलर लेना है या कैसे लेना है। अब ये थोड़ा सा डॉट का वर्क है सेंटर का और थोड़ा सा स्ट्रोक्स का वर्क है। और फिर उसके बाद जो हमारे फोल्डिंग्स हैं उनको थोड़ा सा हाईलाइट करेंगे वाइट कलर के साथ, जिससे वो तो हम वाइट जितना भी देंगे हमारी पेंटिंग उतनी ही ज़्यादा निखरेगी, उभर कर आएगी। तो ये चीज़ें जो हैं आप ध्यान रखिएगा जब आप काम करेंगे, और अगर कोई दिक्कत आएगी, कहीं पर अटकेंगे तो आप मुझसे पूछ लेंगे। तभी तो सिखाने का कोई मतलब है कि अगर आपको अच्छे से समझ ही नहीं आया तो मेरा इतनी देर बोलने का, इतना कुछ करके दिखाने के का कोई मतलब नहीं है। अगर आपको अच्छे से समझ में नहीं आ रहा तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछिए, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगी, समझाने की कोशिश करूंगी। और अगर फिर भी समझ नहीं आया तो उस टॉपिक पर अलग से और वीडियो भी बनाऊंगी, क्योंकि मेरा मकसद आपको सिखाना है, सिर्फ वीडियो बनाना नहीं है। और ये आप लोग जानते हैं जो मुझसे जुड़े हैं, मुझसे बातें करते हैं व्हाट्सएप पर, व्हाट्सएप पर भी और इंस्टाग्राम पर भी, तो वो वहाँ पर अपना आर्टिकल दिखाते हैं, मिस्टेक्स पूछते हैं और फिर उसको क्लियर करते हैं, फिर पूछते हैं। बहुत अच्छा लगता है आप सबके साथ इस तरह से वर्क करना। और I hope आज की वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। और आप नेक्स्ट किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। तो ये है हमारा फाइनल लुक, कैसा लगा आपको ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई है लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और मेरे साथ बने रहिएगा art factory PD चैनल पर। और हाँ फ्रेंड्स, वीडियो को बहुत सारा शेयर भी कीजिएगा, क्योंकि आपकी शेयरिंग से ही हमारा चैनल जो है वो ग्रो करेगा। आप शेयर करेंगे तभी ये आगे चलेगा और आप जैसे और भी सीखने वालों को जोड़ेगा और उन्हें भी पता चलेगा कि कहाँ पर आपको पूरी डिटेल के साथ वीडियोस मिलती है।
तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Fabric Painting की क्लासेस की वीडियोस की प्लेलिस्ट लेफ़्ट साइड में है और बिज़नेस की वीडियोस राइट साइड में है, ज़रूर क्लिक कीजिएगा।